Hello friends, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की is video में हम civil engineering 3rd semester के सिलेबस के बारे में जानने वाले हैं कि आपको 3rd semester में कौन-कौन से subject पढ़ने को मिलेंगे सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में। तो फ्रेंड्स video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए। आप video के अंत तक जरूर बने रहें और video पसंद आए तो video को जरूर लाइक करें और कमेंट कर कर बताएं कि हमारे द्वारा आपको दी गई जानकारी कैसी लगी। तो आइए हम फ्रेंड्स video को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि civil engineering 3rd semester में हमें कौन-कौन से subject पढ़ने हैं 2020 में। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका पूरा शेड्यूल है 3rd semester civil engineering 2020 का कि आपको कौन-कौन से subject पढ़ने हैं इस बार। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पूरी जानकारी मिलेगी, आपको जानने को मिलेगा आपका थ्योरी का पेपर कितने नंबर का होने वाला है, practical कितने subject के होंगे और कितने नंबर के होंगे, और टोटल जो आपका पेपर सॉल्व करने का टाइम मिलता है वो कितना होगा, और आपके इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स दोनों मिलाकर कितने होते हैं। तो आइए फ्रेंड्स हम यहाँ पर जानते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला subject फ्रेंड्स पढ़ने को मिल जाता है आपका हाइड्रोलिक्स एंड हाइड्रोलिक्स मशीन, जिसको हम एच एच एम के नाम से भी जानते हैं शॉर्ट फॉर्म में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका 50 नंबर का इसका थ्योरी का पेपर होता है आपका एच एच एम का, और जो थ्योरी पेपर टाइम जो आपको सॉल्व करने का होता है फ्रेंड्स आपको 2.5 घंटे मिलते हैं। इसका 20 नंबर का आपका यहाँ पर फ्रेंड्स practical होता है और दोनों आपके इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स मिला के 100 नंबर का आपका इसका पेपर होता है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो आपका सेकंड subject यहाँ पर पढ़ने को मिल जाता है उसका नाम है फ्रेंड्स कंक्रीट टेक्नोलॉजी। ये आपका जो subject है फ्रेंड्स इसका भी आपका 50 नंबर का थ्योरी एग्जाम होता है, पेपर सॉल्व करने का टाइम सेम 2.5 घंटे रहता है। 20 नंबर का आपका फ्रेंड्स इसका practical एग्जाम होता है। टोटल आपकी इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स मिला के 100 नंबर हो जाता है। आपका जो तीसरा subject है फ्रेंड्स यहाँ पर पढ़ने को मिलता है इन्वायरमेंटल स्टडीज़। जो आपका इन्वायरमेंटल स्टडीज़ ये आपका जो subject नेक्स्ट है, यहाँ पर भी आपका जो 20 नंबर का आपका practical एग्ज़ाम होता है, 50 नंबर का आपका इसका रिटन एग्ज़ाम होता है। पेपर सॉल्व करने का टाइम फ्रेंड्स सेम 2.5 घंटे होता है और आपके इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स मिलाकर 100 नंबर का हो जाता है। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो subject पढ़ने को मिलता है उसका नाम है यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट subject है वो उसका नाम है स्ट्रक्चरल। जो आपका स्ट्रक्चरल मशीन है फ्रेंड्स उस तो फ्रेंड्स आपको जो स्ट्रक्चरल मशीन है इसमें आपका 50 नंबर का इसका भी थ्योरी पेपर होता है। पे, पेपर जो सॉल्व करने के टाइम फ्रेंड्स सभी में ढाई घंटे का होता है और यहाँ पर आपका 20 नंबर का इसका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है और इंटरनल और एक्सटर्नल मिलाकर 100 नंबर का आपका इसका पेपर होता है। नेक्स्ट आपका आता है फ्रेंड्स सब्जेक्ट यहाँ पर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन। तो आपका जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है यहाँ पर भी इसका 50 नंबर का थ्योरी का एग्जाम होता है, ढाई घंटे पेपर सॉल्व करने का टाइम होता है आपका, 20 नंबर का आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। टोटल इंटरनल और एक्सटर्नल मिला के 100 नंबर का पेपर आपका हो जाता है। फ्रेंड्स आपका जो लास्ट सब्जेक्ट यहाँ पर पढ़ने को मिलता है बिल्डिंग ड्राइंग। जो आपका बिल्डिंग ड्राइंग होता है फ्रेंड्स यहाँ पर इसका जो पेपर होता है 60 नंबर की ड्राइंग बनाने को आती है, जो आपका इसका प्रैक्टिकल फ्रेंड्स नहीं होता है। और पेपर टाइम जो आपका बिल्डिंग ड्राइंग का होता है फ्रेंड्स 3 घंटे आपको मिलते हैं बिल्डिंग ड्राइंग आपको बनाने में, उसका क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने में। और टोटल आपका इसका इंटरनल और एक्सटर्नल मिलाकर 100 नंबर का पेपर होता है। आपका जो नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स स्टूडेंट सेंटर्ड जो आपकी एक्टिविटीज़ होती है जिसको हम एस सी ए के नाम से जानते हैं, इसका फ्रेंड्स आपका केवल प्रैक्टिकल ही होता है। यहाँ पर आपका प्रैक्टिकल नहीं है, केवल आपके इंटरनल मार्क्स दिए जाते हैं। जो आपका 30 नंबर का यहाँ पर इंटरनल प्रैक्टिकल होता है, एक्सटर्नल आपका प्रैक्टिकल कोई भी नहीं होता है, केवल जो आपके कॉलेज के द्वारा 30 नंबर आपके इंटरनल मार्क्स दिए जाते हैं। तो यहाँ पर एस सी ए का मतलब आपका यहाँ पर इस प्रकार था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल आपके इंटरनल और एक्सटर्नल नंबर मिलाकर 630 नंबर का पेपर होता है। और जो आपका यहाँ पर पूरा एनालिसिस आपका दिया हुआ है, आपको इसकी PDF और notes चाहिए तो आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन करिए। और फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको video काफ़ी पसंद आया हो तो आप video को जरूर लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को भी शेयर करें। आपको PDF और notes चाहिए तो आप मेरे Telegram channel को ज्वाइन करिए, जिसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में।